तो फ्रेंड आज की वीडियो में मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं कि आप लोग अपनी वीडियो के उपर इस तरह का वाटर मार्क कैसे एड़ कर सकते हैं तो जो लोग अपना content create करते हैं ना लाइक अगर आप लोग के instagram release के उपर वीडियो बनाते हैं या फिर सिंपल है सबसे पहले हमें watermark create करना है तो new project में जाते हैं photos में जाएं और यहां से कोई भी एक picture को slide करके यहां पर edit photo की उपर click कर देना है इसके बाद क्या करना है इस picture की उपर click करके यहां से हमें इसे delete करना है करने के बाद यहां पर background में जाते हैं black select करके done करते हैं अब क्या करना है यहां पर हम लोगों ने size में जाना है और यहां से three by two कर लेते हैं again done अब क्या करना है? यहां पर टेक्स्ट के ऊपर जाते हैं और यहां पे अपने चैनल का नाम लिख रहा हूं यह लिखने के बाद फॉंट में जाते हैं और यहां से कोई भी और फॉंट यहां पे स्लैट कर लेते हैं यह स्लेट करने के बाद क्या करते हैं अलाइनमेंट में आते हैं इसे सेंटर करते हैं साइज थोड़ा सा इंक्रीज करते हैं और लेटर स्पेसिंग भी एर कर लेते हैं और अब क्या करना है इसे done कर देना है, अब क्या करना है उपस्टी में जाएं और इससे 50 कर देइं, और यहां से इसे export कर लेना है, तो इसके बाद क्या करना है यहां से back जाएं और इसे close करते हैं, अब क्या करना है नियू प्रोजेक्ट में जाते हैं अब अपनी जो भी आप लोगों ने वीडियो बनाई है उसको स्लैड कर लें लाइक मैं यहां से कोई भी एक वीडियो को स्लैड करने लगाऊं वीडियो स्लाइड करने के बाद यहां पर एड़ करते हैं एड़ करने के बाद आवले में जाएं एड़ आवले यहां से फोटो में जाके यह वाली पिक्चर को स्लाइड करें और इसे यहां पर एड़ करें अब क्या करना है यहां से ब्लैंड में जाएं और बिल्कुल यह ए जाते हैं जितना भी नाम चोटा या बड़ा करना जाते हैं इसके बाद इसके उपर क्लिक करके आप लोग ड्रै करके जितनी भी वीडियो है उसके एक्वल कर लें तो आप लोग दे सकते हैं आप लोग के पास इस तरह की वाटर मार्क वाली जो वीडियो है वो रैडियो हो च